नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajeev Saini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जहां पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक आज आपके लिए लेके आए हैं, how to start your own business in Denmark. अगर आप denmark में अपने कंपनी ओपन करने का सोच रहे हैं तो क्या क्या वहाँ पे आपको बिजनेस अपॉर्चुनिटी मिल जाती है जो कि आप एक्सप्लोर कर सकते हैं denmark में, क्या आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिल जाते हैं, रिसर्च क्या बोलती है, टेक्निकल रिसर्च, Aglobalexport की टेक्निकल रिसर्च क्या बोलती है denmark के बारे में, टाइप ऑफ कंपनीज कौन कौन सी जो लीगल एंटिटी है जो कि denmark में ओपन होती है, लोग इस्टेब्लिश करते हैं, वो कौन कौन सी टाइप की कंपनी है, बिजनेस वीजा लेना कितना आसान है, ये सब क्वेश्चन का आंसर लेके छोटे से वीडियो में बने रहे हमारे साथ। सबसे पहले हमारा पॉइंट है बिजनेस अपॉर्चुनिटी, यानी वो कौन कौन सी बिजनेस अपॉर्चुनिटी जो कि आप denmark में एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है बोट रेंटिंग बिजनेस, यानी देखेंगे आसपास में समुद्र बहुत ज़्यादा है, लोकेशन आपको पता है यूरोप में पड़ता है, तो बेसिकली बोट रेंटिंग बिजनेस भी, क्योंकि बहुत लोग अपनी बोट चलाते हैं, किराए की बोट चलाते हैं और आ, सामान इधर से उधर ले जाने में काम करते हैं, तो बेसिकली बोट रेंटल बिजनेस एक अच्छा बिजनेस वहाँ पे साबित होता है। इंडियन रेस्टोरेंट्स धड़ल्ले से चलता है, बहुत लोग वहाँ घूमने के लिए आते हैं, टूरिस्ट आते हैं, इंडिया से भी काफ़ी लोग जाते हैं, इंडियन से हर साल कई लाखों लोग वहाँ पर घूमने के लिए जाते हैं, जैसे स्विट्ज़रलैंड जाते हैं, जर, जर्मनी जाते हैं, फ्रांस जाते हैं, इटली जाते हैं, denmark जाते हैं, काफ़ी वहाँ पर क्राउड रहता है, आई मीन रश रहता है। तो बेसिकली इंडियन रेस्टोरेंट्स तो काफ़ी अच्छा वहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको। Fruit shredding, the fruits and vegetable shredding business, यानी जो उनको फल और वेजिटेबल सब्जी वगैरह काटना छीलने का काम जो है, अगर वो छोटी छोटी आप सर्विस दे सकते हैं वो भी अच्छी चलती है, क्योंकि लोगों के पास टाइम की कमी है, पैसा भरपूर मात्रा में है। पर कैपिटा इनकम आप देखिए कि मोर देन सेवेंटी सिक्सटी एट थाउजेंड आता है यूएस डॉलर, तो बेसिकली पैसा है आपके पास में, पैसा लोगों के पास वहाँ पर है, टाइम की कमी है, हर किसी आदमी के पास टाइम की कमी है, सब लोग बिजी है, अपने अपने काम में बिजी है। तो बेसिकली अगर ये छोटी छोटी सर्विस आप वहाँ दे सकते हैं, जैसे फल सब्जी आप छील के देना है, मतलब आप छील के देना मतलब आप नहीं छीलेंगे, आपके पास में कुछ ऐसे वर्कर रहेंगे, रोबोट रहेंगे, या कुछ भी आप मैकेनिज्म डेवलप कर सकते हैं, या आप, आपका कुछ एक्सपीरियंस होगा तो उस हिसाब से आप इसमें आगे बढ़ सकते हैं। ओपन फिटनेस सेंटर, हमेशा लोगों के पास टाइम कम रहेगा तो स्ट्रेसफुल लाइफ रहेगी, तो फिटनेस नहीं रहेगा, तो इसलिए फिटनेस सेंटर भी अच्छा चलता है, जैसे कि इंडिया में भी अच्छा चलता है। पावर वॉशिंग, पावर क्लीनिंग का भी बिजनेस अच्छा चलता है। पावर वॉशिंग, पावर क्लीनिंग का मतलब हाई वाटर प्रेशर से, जैसे कई बार किसी को अपनी कार धुलवानी है, किसी को अपनी बस धुलवानी है, किसी को अपना ऑफिस क्लीन करवाना, किसी को अपना घर क्लीन करवाना, किसी को हॉस्पिटल क्लीन करवाना, कुछ भी आपके पास में एक ऐसा टैंक आता है उसमें पंप वगैरह लगे रहते हैं, हाई प्रेशर वाटर जेट से अच्छी क्वांटिटी उसको अलग अलग शेप में आप ला सकते हैं, एक बिल्कुल फाइन कंसंट्रेटेड वाटर प्रेशर आप मार सकते हैं अलग अलग तरीके की। तो basically power cleaning, power cleaning इसको बोला जाता है, जेट क्लीनिंग, या बुलेट क्लीनिंग भी कई बार इसको बोलते हैं, तो वो अगर सर्विस आप दे सकते हैं या फिर उसका आपको एक्सपीरियंस है तो वो भी अच्छा चलता है denmark में। डॉग ट्रेनिंग बिजनेस, यानी जो वहाँ के डॉग होते हैं, कुत्ते डॉग होते हैं, उनको ट्रेनिंग ट्रेन करना, अगर आपको एक्सपीरियंस है या फिर आपको पेट का आपको लगाव है, इंटरेस्ट है और आप इसमें एक्सपर्ट बन जाते हैं तो आप डॉग ट्रेनिंग बिजनेस वहाँ ओपन कर सकते हैं, जिसमें आप अच्छा पैसा बना सकते हैं। लिकर स्टोर, तो लिकर स्टोर तो हिंदुस्तान में भी अच्छा चलता है, जितना पियेंगे उतना लोग पैसा आपको देंगे, तो बेसिकली लिकर स्टोर भी अच्छा वहाँ पे बिजनेस साबित होता है। ऑर्गेनिक फूड स्टोर, यानी जैसे कि organic organic fruit and vegetable का जो ऑनलाइन मार्केटिंग होता है, या फिर आप उसको फिजिकल अपना खुद की दुकान, अपने स्टोर वहाँ ओपन कर सकते हैं, क्योंकि लोग हेल्थ कॉन्शियस है, लोगों के पास टाइम कम है, स्ट्रेस ज़्यादा है, लोग हेल्थ कॉन्शियस है तो अपने लिए पैसा खर्चा करता है कि वो अच्छा इनपुट ले, अच्छा खाना पीना करें। तो बेसिकली ऑर्गेनिक फूड का भी वहाँ पर अच्छा प्रचलन है, पूरे यूरोप में है ऑर्गेनिक फूड का। तो रिलोकेशन सर्विस आप चालू कर सकते हैं, यानी पैकेज एंड मूवर की, यानी ये कोई बंदा है, कोई बिजनेस कर रहा है या फिर कोई जॉब कर रहा है एक लोकेशन पे, वहां से दूसरी जगह उसका ट्रांसफर हुआ है, तो पूरा सामान उसका पैकिंग करके उसका घर, टीवी, फ्रिज, कूलर, एसी, जो भी उसके पास सब सामान है, सोफा वोफा जो भी सब सामान है वो सब पैक किया, ट्रक में डाला और उसको दूसरी लोकेशन पे रिलोकेट कर दिया। उसके गमले वमले, पूजा करने की तुलसा वगैरह सब चीज़, सब सब ए टू जेड, झाड़ू से लेके पूरा ए टू जेड, सुई से लेके जो भी उसके पास सामान है सब रिलोकेट कर दे, तो पैकेज एंड मूवर, उसको वहां पे रिलोकेशन सर्विस बोलते हैं। इंडिया में पैकेज एंड मूवर की सर्विस बोली जाती है। Import export business कर सकते हैं, वहां पर आजू बाजू वाली कंट्री से, जर्मनी से, जर्म, आसपास की जो यूरोपियन कंट्रीज है उनके साथ में export एंड इंपोर्ट का बहुत अच्छा बिजनेस होता है denmark का। अगर मैं बात करूं टूर एंड ट्रेवल की, तो बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं। अगर आपको टूर एंड ट्रेवल का एक्सपीरियंस है तो आप अच्छा पैसा बना सकते हैं denmark में। अगर मैं बात करूं स्टार्ट योर फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स, यानी वो लोगों को साथ में कनेक्ट कीजिए जो कि फ्रीलांसिंग करना चाहते हैं, जो कि किसी पर्टिकुलर कोई बिजनेस नहीं करे, पर्टिकुलर कोई जॉब नहीं कर रहे, but they are the technical qualified person, they are they having their own skills, तो वो कुछ अगर छोटा मोटा कुछ काम करके दे सकते हैं और उसके बदले में वो कुछ पैसा लेना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों को इकट्ठा करके आप वैसा एक प्लेटफॉर्म डेवलप कर सकते हैं, अपनी वेबसाइट डेवलप कर सकते हैं, या उसके बारे में आप और रिसर्च करके इस तरीके का आप डेवलप कर सकते हैं, जो कि फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म एक कहलाएगा, जो कि उस पर लोग आएंगे, अपना कस्टमर अपनी डिटेल डालेगा कि मुझे ये काम चाहिए, तो वो काम आप उसको करके देंगे। आप नहीं करेंगे, बेसिकली जो फ्रीलांसर है वो करेगा, आप तो सिर्फ उनका आ, मीटिंग करा रहे हैं। बेसिकली बात करता हूँ बिजनेस ट्रेनिंग कंसल्टेंसी, तो बिजनेस ट्रेनिंग कंसल्टेंसी भी आप ओपन कर सकते हैं, जैसे हम लोग भी बिजनेस ट्रेनिंग देते हैं। तो बेसिकली मैं अपनी ट्रेनिंग के बारे में बता दूं कि हमारा ट्रेनिंग होता है ऑनलाइन, जूम पे होता है इवनिंग फाइव टू सिक्स, शाम को पाँच बजे से छः बजे, और ऑफलाइन होता है दिल्ली मयूर विहार फेस वन में, तो उसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह मैं खुद क्लास लेता हूं। तो बेसिकली उसमें हम सिखाते हैं कैसे आप बायर फाइंड करते हैं, बायर को वेरीफाई कैसे करते हैं, कोई पार्टी फ्रॉड तो नहीं, उसको कैसे आप आइडेंटिफाई करते हैं, कस्टम क्लियरेंस कैसे होता है, इंटरनेशनल मार्केटिंग कैसे होता है, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर कैसे चेक करते हैं, माइंड कैसे रीड करते हैं, बायर को कैसे फॉलोअप करते हैं, कैसे टारगेट करते हैं, कैसे किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं। तो ये सब सब सिर्फ चीज़ A to Z step by step hundred percent आपको सिखाने की गारंटी रहती है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर मैं बेनिफिट की बात करूँ, क्या क्या आपको बेनिफिट मिल जाता है जब आप denmark में अपनी कंपनी ओपन करते हैं, तो फुल्ली डिजिटल सोसाइटी है, क्योंकि डेवलप्ड कंट्री है तो फुल्ली डिजिटल द सोसाइटी तो आपको मिलने ही वाली, यूरोपियन कंट्री है, बिजनेस फ्रेंडली एनवायरनमेंट है, गवर्नमेंट सपोर्टिव है, आप 100% फॉरेन ओनरशिप आपको मिल जाती है, world class R and D centre आपको मिल जाता है। अगर आप कुछ रिसर्च करना चाहते हैं तो आर एन डी सेक्टर में भी आप जा सकते हैं, आप अच्छा रिसर्च वहाँ पे कर सकते हैं। गुड नेचुरल रिसोर्सेज, जो भगवान ने उनको नेचुरल रिसोर्सेज दिए हैं वो भी अच्छी क्वांटिटी में अच्छी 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 प्रोडक्ट उनको दिए हुए हैं, तो अच्छी नेचुरल रिसोर्सेज वहाँ आपको मिल जाती है। स्टेबल गवर्नमेंट आपको वहाँ मिल जाती है, वेल डेवलप इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रांसपोर्टेशन आपका अच्छा आपको मिल जाता है, और इनोवेटिव टेक्नोलॉजी आपको वहाँ मिल जाती है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा किसी चीज़ का सफ़र नहीं करना पड़ता, अच्छी अच्छी नई लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजी वो आपको वहाँ देखने को मिल जाती है। अगर मैं टेक्निकल रिसर्च की बात करूँ, यानी वो कौन कौन सी टेक्निकल रिसर्च जो Aglobalexport ने आपके लिए की, तो बेसिकली उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है इकोनॉमी। 399 बिलियन यूएस डॉलर का इकोनॉमी है denmark का, पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा नहीं है, 58.3 लाख का ही पॉपुलेशन है। पर कैपिटा इनकम जबरदस्त निकल के आ रहा है, पर कैपिटा इनकम सुन के आपका दिल खुश हो जाएगा। पर कैपिटा इनकम आ रहा है 68,094 यूएस डॉलर, यानी हर कोई वो सिटीजन जो कि denmark में रह रहा है per year on an average 68,000 US dollar कमा रहा है। अगर मैं बात करूं GDP by different different sectors, तो एग्रीकल्चर बहुत कम उसमें जीडीपी कंट्रीब्यूट करा, ओनली 1.4, 1.6% का। अगर मैं बात करूं माइनिंग की, तो माइनिंग जैसे नेचुरल रिसोर्सेज हमने बोला था कि उनके पास भगवान ने दिए हुए नेचुरल रिसोर्सेज हैं, तो माइनिंग भी 1.2% का वहाँ पे कंट्रीब्यूट कर रहा है। इंडस्ट्री टोटल 14.4% का ही कंट्रीब्यूट कर रही है वहाँ की जीडीपी में। सर्विस इंडस्ट्री 75% का जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर रही है और कंस्ट्रक्शन लाइन 7.7% का कंट्रीब्यूट कर रही है। टोटल export की बात करें तो 102, 102 बिलियन यूएस डॉलर का वो टोटल export कर रहे हैं। टोटल इंपोर्ट 97 बिलियन यूएस डॉलर का कर रहे हैं, यानी इंपोर्ट कम कर रहे हैं और export ज़्यादा कर रहे हैं, इसलिए तो वहाँ की जीडीपी अच्छी होती जा रही है और वहाँ की पर कैपिटा इनकम भी अच्छी हो रही है। वो कंट्री जो export ज़्यादा करेगा, इंपोर्ट कम करेगा, हमेशा आगे बढ़ेगा। अगर मैं बात करूँ लैंग्वेज की, तो डेनिश और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज चलती है। टाइप ऑफ कंपनी की बात करें, यानी वो कौन कौन सी टाइप की कंपनी जो कि लीगल एंटिटी वहां पे रजिस्टर होती है। टोटल 4 टाइप की कंपनी है। तो बेसिकली उसमें पहले आता है लिमिटेड कंपनी। लिमिटेड कंपनी में भी 3 टाइप की आती है, public limited company, private limited company and limited partnership company. तो बेसिकली लाइबिलिटी वहां पे लिमिटेड देखी जाती है और मिनिमम 2 डायरेक्टर मिलते हैं, 2 डायरेक्टर मिनिमम रिक्वायर्ड रहते हैं लिमिटेड कंपनी में। अगर सेकंड टाइप की कंपनी की बात करूं, जनरल पार्टनरशिप कंपनी, तो वहां पे भी मिनिमम 2 डायरेक्टर आपको चाहिए और मिनिमम कोई कैपिटल वहां पे रिक्वायर्ड नहीं रहता कि मिनिमम 1 लाख डॉलर 5 लाख डॉलर आपको अपने अकाउंट में रखना रहेगा, वैसा कुछ नहीं है। और थर्ड थर्ड टाइप की कंपनी की बात करें, limited partnership limited partnership company, उसमें भी मिनिमम दो ही डायरेक्टर आपको चाहिए और लाइबिलिटी यहाँ पे आपको लिमिटेड मिल जाती है। उसमें भी कोई मिनिमम आपको कैपिटल रिक्वायरमेंट नहीं कि इतना निर्धारित है, इतना आपको कैपिटल मिनिमम रिक्वायरमेंट रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब फोर्थ टाइप की कंपनी की बात करें तो ब्रांच ऑफिस आता है, जैसे हमारी कंपनी Aglobalexport इंडिया में है और उसका हम ब्रांच ऑफिस खोलना चाहते हैं denmark में, तो denmark में हम ओपन कर सकते हैं, लेकिन उसमें हम कुछ एक्टिविटी नहीं कर सकते, कुछ आप उसमें मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते, only promotional activity, only information sharing, only वहाँ पे मार्केटिंग कर सकते हैं, जिसमें कि और इसमें भी मिनिमम कोई रिक्वायरमेंट नहीं है और इसमें लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, वहाँ पे गवर्नमेंट उसके लिए कोई प्रोटेक्शन नहीं देती है। अगर मैं बिजनेस वीज़ा की बात करूँ कि बिजनेस वीज़ा लेना कितना आसान है, तो बेसिकली 90 डेज के लिए आपको यानी 3 मंथ्स के लिए आपको बिजनेस वीज़ा मिलता है। आपको इसके लिए 3 मंथ्स का वैलिड पासपोर्ट, ओरिजिनल पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए, जिसका मिनिमम 3 मंथ का वैलिडिटी अभी बाकी शेष हो। फाइनेंशियल प्रूफ के लिए आपको बैंक स्टेटमेंट लग जाता है, जो कि 6 महीने का आपका बैंक की बैंक का स्टेटमेंट होना जरूरी है। Return ticket, confirm return ticket होना चाहिए कि भैया आप जा रहे हैं वापस आओगे ना, हाँ जी वापस आएंगे, इसलिए कंफर्म होना चाहिए आपका रिटर्न टिकट। अगर कंफर्म नहीं है तो कंफर्म कराना बहुत जरूरी है। ट्रैवल इंश्योरेंस आपके पास होना चाहिए और जिस कंपनी के साथ में कंपनी का बिजनेस मीटिंग करने जा रहे हैं उनके लेटर हेड पे आपके पास में इन्विटेशन होना चाहिए। और यही आस, इतना ही आसान है और आपका बिजनेस वीजा आपके पास आ जाता है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आए जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए, हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि denmark जाना चाहता है या denmark में अपनी कंपनी ओपन करना चाहता है, कोई जॉब कर रहा है, बिजनेस करना चाहता है, जॉब करना है, डायरेक्ट इंटरनेशनल मार्केट में आना चाहता है। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया, कुछ रह गया, कुछ आप उसमें एडिशनल वैल्यू ऐड करना चाहते हैं तो हम इंतजार करेंगे आपका कमेंट बॉक्स में। ऐसे हमेशा की तरह मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और हिंदुस्तान का export बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.